हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Fantasy11 Teams में। इस वीडियो में हम बात करेंगे Zimbabwe women's versus Thailand women's second ODI from the Thailand women tour of Zimbabwe women's. Guys, final update मिलेगा ऑन टेलीग्राम, जिसका लिंक मिल जाएगा आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। गाइस, फर्स्ट कमेंट के लिंक से या डिस्क्रिप्शन के लिंक से टेलीग्राम को जरूर से ज्वाइन कर लें, क्योंकि फाइनल अपडेट, दोनों टीम का पॉसिबल बैटिंग ऑर्डर और इंपॉर्टेंट अपडेट भी मिलेगा ऑन टेलीग्राम। डिस्क्रिप्शन के लिंक से टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर ले। मैं आपको चैनल दिखा देता हूँ, बहुत सारे फेक चैनल भी हैं, आपको real official Telegram channel join करना है। फाइनल अपडेट मिलेगा आपको हमारे इस चैनल पे गाइस, सिक्स के प्लस वाले मेंबर्स वाले चैनल पे आपको ज्वाइन हो जाना है। गाइस, गिव अवेज के विनर्स और बहुत सारे गिव अवेज इस चैनल पे मिल जाएंगे आपको। अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो गाइस जरूर से ज्वाइन कर ले। फाइनल अपडेट भी मिलेगा ऑन टेलीग्राम। गाइस, अब बात करता हूँ मैं इस मैच की। गाइस, दोनों टीम की पॉसिबल PLAYING11, लास्ट मैच की परफॉर्मेंस सब दिखाऊंगा मैं आपको, प्लस पिच रिपोर्ट, वेन्यू सब देखने को मिलेगा। वेन्यू की बात करूँ तो वेन्यू रहेगा तक्षिंगा स्पोर्ट्स क्लब, जिम्बाब्वे में ये मैच होना है। गाइस, पिच रिपोर्ट की बात करूँ तो पिच बैट्समैन एंड बॉलर्स दोनों को इक्वल सपोर्टेड है, but bowling in the starting overs जो फास्ट बॉलर होते हैं उन्हें सीम मूवमेंट थोड़ा देखने को मिलता है। लास्ट मैच में भी एक दो एजेस लगे थे, बट वुमेन मैच था इसलिए कैचेस बहुत ड्रॉप हुए थे। खास करके जो थाईलैंड वुमेन्स की टीम थी उन्हें इन द स्टार्टिंग के ओवर्स में जो उनकी ओपनर बैट्समैन प्लस बॉलिंग दोनों करती है, उनका नाम याद नहीं आ रहा है, मैं आपको DREAM11 की टीम बताते समय उनका नाम बताऊंगा। उनके ओवर्स में दो तीन कैचेस ड्रॉप किए थे, कीपर ने भी इजी कैच थे गाइस, इसलिए आपको 200 इजीली चेस कर लेते जिम्बाब्वे वुमेन्स की टीम ने। बट ये आपको दिखेगा बॉलिंग फ्रेंडली मैच, सो आप ज़्यादा बॉलर्स को अपनी टीम में ट्राई कर सकते हैं। What will happening in the first ODI from the Thailand women tour of Zimbabwe? Thailand women ने बैट ऑप्ट किया था, 199 स्कोर कर दिए थे 50 ओवर्स में 4 विकेट पे। अच्छा खासा स्कोर था। आपको मुझे लग रहा था कि ये चेज नहीं होने वाला है, पर जिम्बाब्वे वुमेन्स की टीम ने कर दिया 200 पे 3 ओनली 45 ओवर्स में। गाइस, ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि थाईलैंड वुमेन्स ने किए बहुत इजी कैचेस ड्रॉप, खास करके जो उनकी ओपनर बॉलर थी जो बैटिंग भी करती है उनके ओवर से बहुत कैचेस ड्रॉप हुए। फील्डिंग का लेवल बहुत बेकार था गाइस, बहुत सारे कैचेस ड्रॉप किए थे। वहीं जिम्बाब्वे वुमेन ने मैच वॉन किया था 7 विकेट से, मैन ऑफ द मैच बने थे जोफाइन नकामो। गाइस, अब बात करता हूं मैं what will happening both teams last match bowling performance and batting performance की, प्लस बैटिंग ऑर्डर क्या रहने वाला है। थाईलैंड वुमेन की तरफ से ओपन आई थी नटालिया बेकटोम, जैसे ओपन बैटिंग भी कर रही है प्लस बॉलिंग भी कर रही है। इनकी टीम की वेरी की प्लेयर है, बहुत अच्छे फॉर्म में चल रही है। रिसेंटली 350 कंसेक्यूटिव करके आ रही थी इस मैच से पहले, इस मैच में जल्दी आउट हो गई थी।
इनका कैच हो गया था, बॉल खड़ी कर दी थी। वैसे टेक्निकली साउंड प्लेयर है, अच्छे खासे गैप फाइंड कर लेती है, प्लस ओपनिंग बॉलिंग में भी इनके दो तीन कैचेस ड्रॉप हुए थे, इनका अलग अच्छा नहीं था, बट ये कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए बहुत बढ़िया चॉइस है। वही वैंगो की बात करूँ तो जीरो कर गई थी फोर बॉल्स में, ज़्यादा खास मुझे लगी नहीं। उनके साथ फिर आई थी फर्स्ट डाउन करने आई थी नटकना चैटम, सिक्स कर गई थी थर्टी थ्री बॉल्स में। फिर ननफेट आई थी थर्टी सेवन कर गई थी सेवेंटी वन बॉल्स में। फिर आई इनकी थी इनकी टीम की कैप्टन और one of the best batsman Nura Mol sixty seven कर गई थी सिक्स फोर से, गैप अच्छे फाइंड कर रही थी, फील्डिंग फील्डिंग के अकॉर्डिंग ये बैटिंग कर रही थी। फिर आई थी चेंडिया फिफ्टी फाइव कर गई थी सिक्सटी बॉल्स में। इन्हीं का मैच विनिंग नॉक था क्योंकि इन, इनकी स्ट्राइक रेट जो था वो बहुत अच्छा था, हार्ड हिटिंग कैपेबिलिटी बहुत गुड थी इनकी, अच्छी खासी हिटिंग कर ले रही थी। इस बैटिंग जिनकी नहीं आई थी, रत्ना पूरन की बैटिंग नहीं आई थी, ओनिशा की बैटिंग नहीं आई थी, सोनरेर बॉलिंग करती है, सुल्टेन भी बॉलिंग करती है, थाइपिचिया राइट आर्म फास्ट बॉलिंग करती है। अब बात करता हूँ जिम्बाब्वे की टीम की। एशलिया ने किए थे फोर्टी, टेक्निकली साउंड प्लेयर लगी, गैप अच्छी फाइंड कर रही थी, फोर चौके लगाए थे, वो भी चारों थे पावर प्ले में। पावर प्ले में अच्छा खेल रही थी, पावर प्ले का फायदा उठा सकती है इस मैच में भी। वही चार्ल्स टेबल की बात करूँ ट्वेंटी टू कर गई थी फोर्टी फोर बॉल्स में। मोडरस्टर इनकी टीम की one of the best batsman है, पर लास्ट मैच में परफॉर्म नहीं किया था, ट्वेंटी रन किए थे। मारिया एने ने किए थे फिफ्टी, जॉस्मिन नको की थी match winning knock fifty seven run. वही चेडिया की बैटिंग नहीं आई थी, प्रीशियस की भी बैटिंग नहीं आई थी, तस्मीन बॉलिंग करती है, स्त्रे ने भी बॉलिंग की थी, लॉरेन फिर नौसोलिया खेलते हुए दिख जाएगी। अब बात करता हूँ मैं की प्लेयर्स की plus last match bowling performance की। थाईलैंड वुमेन्स की लास्ट मैच बॉलिंग परफॉर्मेंस की बात करें तो नाटिया ने किए थे six overs thirty two run concede किए थे, विकेट मिला नहीं था, but she is a very talented player, opening bat, batting भी करती है और बॉलिंग भी करती है। इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कितनी टैलेंटेड प्लेयर है। फील्डिंग पोजीशन पे लगती है, लॉन्ग ऑफ लॉन्ग ऑन में फील्डिंग करती है। लास्ट मैच में बॉल अच्छे स्विंग होता है इनके, राइट आर्म फास्ट बॉलिंग करती है, बट एक दो कैचेस ड्रॉप हो गए जिसका कारण इन्हें विकेट नहीं मिल पाया। बट इस मैच में अच्छी चॉइस है ग्रैंड लीग में कैप्टनसी के लिए। थापाचिया ने किए थे seven over twenty six run, wicket इन्हें भी नहीं मिला था। उनाचा ने seven over thirty one run का सेट किए थे, विकेट इन्हें भी नहीं मिला था। सोनरेन इनकी विकेट टेकर बॉलर थी, एट ओवर में एक विकेट ये ले गई थी। वहीं रत्नापुरन को टू विकेट मिले थे, वन ओवर मैडिन था, राइट आर्म ऑफ स्पिन या लेग स्पिन ये कर रही थी, अच्छी खासी इकोनॉमिकली रही थी। वहीं सुल्प्रोन की बात करूँ तो सेवन ओवर ट्वेंटी नाइन कंसीड किए थे, विकेट नहीं मिला था, बल बॉलें अच्छी कर रही थी ये। वहीं वॉन्कलर की बात करें तो one over five run concede किए थे, विकेट इन्हें भी नहीं मिला था। जिम्बाब्वे वुमेन की लास्ट मैच बॉलिंग परफॉर्मेंस की बात करें तो नाबोलिया इनकी की बॉलर है, ज़्यादातर विकेट यही ली जाती है। टेन ओवर्स किए थे, एक ओवर बैटिंग था, थर्टी एट रन कंसीड किए थे, एक विकेट मिला था, बट एक ही विकेट मिला था। She is a very talented bowler, right arm fast bowling करती है, विद द न्यू बॉल अच्छा कर सकती है, ग्रैंड लीग में कैप्टनसी दे सकते हैं। जॉसफाइना ने ten over thirty seven run concede किए थे, टू विकेट ले गई थी। स्तर ने seven over twenty seven run concede किए थे, विकेट इन्हें नहीं मिला था। तैस्मिन फाइव ओवर में वन मैडिन था, एक विकेट ये ले गई थी। प्रीशियस ने नाइन ओवर वन मैडिन था, थर्टी वन रन कंसीड किए थे। लॉरेन ने nine over forty three run concede किए थे, विकेट इन्हें भी नहीं मिला था। अब बात करता हूँ मैं की प्लेयर्स की। की प्लेयर्स की बात करें तो जॉसफाइन नकोमोए राइट हैंडेड बैट्समैन है, right arm medium fast bowling करती है, विद द न्यू बॉल अच्छा स्विंग मिलता है, वेरी टैलेंटेड प्लेयर है, बहुत हेल्दी इंपैक्ट दिख रहा था इनकी बैटिंग में, प्लस बॉलिंग भी करती है। Opening with the new ball करेगी तो थोड़ा बहुत लहरेगा तो आप कैप्टनसी दे सकते हैं, क्योंकि जो थाईलैंड की टीम है वो थोड़ा वीक टीम है, तो नकबिया विद द बॉल भी अच्छा कंट्रीब्यूशन दे सकती है। इस ग्रैंड लीग में कैप्टनसी जरूर दे दें। वहीं प्रीशियस की बात करें तो लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन है, plus right arm medium bowling करती है, बहुत सेफ पिक है कैप्टनसी के लिए। वहीं बात करूँ नाटिया बैकॉम की, राइट लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन है, plus right arm off break bowling करती है। वैसे right arm medium fast bowling भी करती है, दोनों ही करती है, राइट आर्म ऑफ स्पिन भी करती है, राइट आर्म फास्ट भी करती है। इस with the new ball right arm fast भी कर सकती है, ये देखने में पड़ेगा, बहुत इंपॉर्टेंट बॉलर है। ग्रैंड लीग में कैप्टनसी दे सकते हैं, प्लस ओपनिंग बैटिंग बॉलिंग दोनों कर रही है। वही नार्मोलिया चौले right handed batsman, right arm fast bowling करती है, थाईलैंड वुमेन की लीड करेगी, प्लस लीडिंग विकेट टेकर भी यही है, कैप्टनसी करेगी। अब बात करता हूँ DREAM11 TEAM की। In wicket keeping section we have three option. First is N Kochore and second is M Mupachiwa and third is C Dhururu. Guys मैं पिक कर रहा हूँ एन कोचारे को क्योंकि थोड़ा ऊपर बैटिंग कर रही है थाईलैंड की टीम से, वही एम मुबा को आपको सिर्फ बॉलिंग विकेट कीपिंग से पॉइंट देती है, वही सी धुरारा की बैटिंग नहीं आई थी। अब बात करता हूँ बैटिंग सेक्शन से, तो I will pick N Chiwai, M Mosanda and I will pick A Nadaria. बाकी कोई ज़्यादा अच्छी चीज़ रहने नहीं वाली है। अब बात करता हूँ ऑलराउंडर सेक्शन से, तो I will pick J Nakobe and Bothman and S S Tipoche and C Sturang. Guys ये है इंपॉर्टेंट ऑलराउंडर्स, आप इन्हीं चारों में कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी रोटेट करके ग्रैंड लीग इजीली वॉन कर सकते हैं। आपको हमारे टेलीग्राम पे मिलेगा फाइनल अपडेट। आप चाहें तो ग्रैंड लीग की टीम के लिए आपको चाहिए हो तो आप कमेंट करके जरूर बता दें आपको ग्रैंड लीग चाहिए हो तो हम अप, अपने Telegram channel पे आपको ग्रैंड लीग की सिक्स कॉम्बिनेशन दे देंगे। इस वीडियो अच्छी लग रही हो तो वीडियो को लाइक कर दे और चैनल को सब्सक्राइब कर दे, और फाइनल अपडेट मिलेगा टेलीग्राम पे, वो भी Telegram channel भी ज्वाइन कर ले। आज लको मैंने लास्ट मैच में ज़्यादा अच्छी बॉलिंग नहीं की थी, ग्रैंड लीग चॉइस मैंने आपको पहले ही बता दिया है। I will pick N Sibabe, T Grang and R प्रोडलैंग। बाकी कोई ज़्यादा अच्छी चॉइस है नहीं। बाकी ग्रैंड लीग की कॉम्बिनेशन है, मैंने आपको पूरे मैच की एनालिसिस बता दी है, आप अपनी टीम बना सकते हैं। बाकी फाइनल टीम मिलेगी ऑन टेलीग्राम। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दे और चैनल को सब्सक्राइब कर दे। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की बात कर दूं, जे नकोबे कैप्टनसी के लिए बहुत बढ़िया चॉइस है। भाई वाइस कैप्टनसी के लिए मैं वाइस कैप्टनसी दूंगा सी स्टूडेंट को। गाइस ये बनती है मेरी टीम। गाइस ये मेरी फाइनल टीम नहीं है, बट आप इस टीम को ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई कर सकते हैं। फाइनल टीम मिलेगी आपको हमारे टेलीग्राम पे। Telegram channel ज्वाइन नहीं किया है तो जल्दी से ज्वाइन कर ले। और गाइस आपको ग्रैंड लीग की टीम चाहिए तो आप कमेंट करके जरूर से बता देंगे। ये बनती है मेरी टीम का कॉम्बिनेशन, आप चाहें तो इस टीम को ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हैं। फाइनल स्मॉल लीग की टीम प्लस बैटिंग ऑर्डर सब कुछ मिलेगा टेलीग्राम पे। ज्वाइन नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन के लिंक से या फर्स्ट कमेंट के लिंक से ज्वाइन कर ले। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दे और चैनल को सब्सक्राइब कर दे। Thank you everyone.